नमस्कार दोस्तों, मैं रश्मि जैन, yesdaida news, Bhopal, Madhya Pradesh. स्वास्थ्य मंत्री प्रभुराम चौधरी की पत्नी नीता चौधरी को संयुक्त संचालक बनाए जाने पर कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष अरुण यादव ने दिया अपना बयान। आपको बता दें, उन्होंने कहा कि 1000 के सीनियर्स होने के बावजूद अपनी ही पत्नी को पद से नवाज दिया, ये कहाँ की नीति है।
जब सैया भये कोतवाल तो डर काहे का। मध्य प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री जी ने अपनी धर्म पत्नी को 1000 से ऊपर एलिजिबल डॉक्टर्स को नेगलेक्ट करते हुए डिप्टी डायरेक्टर बना दिया। ये स्पष्ट करता है कि मध्य प्रदेश की जो सरकार है, जो मामा की सरकार, उनके राज में अंधा बाटे रेवड़ी फिर अपने को दे। मुख्यमंत्री जी जो आजकल मुझे लगता है कि बड़े फॉर्म में हैं और बड़ी बड़ी बातें आजकल हो रही है प्रदेश की सरकार में, उन्हीं की सरकार का एक नुमाइंदा अपनी धर्मपत्नी को पदोन्नत करने के लिए इस तरह की घिनौना कृत्य करता है।
खराब सड़कों की हालत को लेकर रहिवासियों ने डाले पोस्टकार्ड माननीय मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान को। बता दें, बाग मुगलिया एक्सटेंशन विकास समिति के अध्यक्ष उमाशंकर तिवारी के नेतृत्व में वहां के रहवासियों ने माननीय मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान को पोस्टकार्ड डालकर अपनी गुहार लगाई। ये तो ठीक था कि उन्होंने पोस्टकार्ड डाले, आगे उन्होंने सड़कों को ग्लूकोज पिलाने का काम भी किया। जी उनका मानना है कि जब कान पर जू नहीं रेंगेगी तो हम इस तरीके के कार्य अवश्य करेंगे।
जनता करती है पुकार, जनता करती है पुकार, सड़क तो तुमको बनानी होगी, सड़क तो तुम्हें बनानी होगी, अरे सड़क तुम्हें बनानी होगी। अरे कौन लड़ेगा, अरे कौन लड़ेगा, अरे कौन लड़ेगा। ये जो लाइन आप देख रहे हैं, ये ना राशन की लाइन है, ना यहाँ पर वोटिंग की लाइन है। ये लाइन जो लगी है, यहाँ सड़क जो टूट गई है और पिछले एक महीने से लगातार यहाँ की जनता बार बार सड़क बनाने की जो मांग कर रही है, उसको लेकर यहाँ ये सब बच्चे, महिलाएं, बुजुर्ग सभी लोग खड़े हुए हैं। आप देख सकते हैं, ये पोस्ट कार्ड माननीय मुख्यमंत्री जी को भेजकर अपील की जा रही है कि यहाँ की सड़कें बनाई जाएं। हमारे यहाँ के क्षेत्र के सभी लोग और खासकर महिलाओं ने आज ये ठान लिया है कि अब तो सड़क को बनवाना है। अच्छी सड़कें हमारा अधिकार, गड्ढों से निजात दिलाए सरकार। ये सभी लोग पोस्ट कार्ड लिए हुए हैं माननीय मुख्यमंत्री जी के लिए। इतनी सारी संख्या में जब लोग यहाँ आ चुके हैं तो हमारी सरकार को सोचना चाहिए, हमारे प्रदेश के शासन के मुखियाओं को सोचना चाहिए कि आखिर क्यों सड़क नहीं बनाई जा रही।
हम लोग लगातार एक महीने से जब हमने शुरू करा, पहले मनी ऑर्डर भेजे गए, मनी ऑर्डर भेजने के बाद हम लोगों ने यहाँ सड़कों को ग्लूकोज पिलाया, ग्लूकोज पिलाने के बाद हम लोगों ने ये पोस्टकार्ड अभियान शुरू करा है और ये पोस्टकार्ड अभियान हमारा ज़रूर सफल होगा। कॉलोनी और आसपास की कॉलोनी के सभी लोग यहाँ पर मांग कर रहे हैं, अच्छी सड़कें हमारा अधिकार, गड्ढों से निजात दिलाए सरकार। इस मांग को लेकर ये पूरी मानव श्रृंखला बनी हुई है। इतने सारे लोग अगर कहीं कुछ मांग कर रहे हैं तो ये जनता की आवाज़ हो जाती है और जनता की आवाज़ को नहीं दबाया जाए। मेरा सरकार से निवेदन है कि यहाँ जो गड्ढे हैं और शहर में जो गड्ढे हैं उनसे निजात दिलाई जाए। जनता बार बार पुकार कर रही है और उस पुकार को ना सुनना भी बहुत दुख पहुँचाता है। ये सारे नागरिक, अच्छे नागरिक, सभ्य नागरिक, जो कोई हाईवे नहीं रोक रहे, कोई चक्का जाम नहीं कर रहे, ना रेल रोक रहे हैं। अब ऐसे लोगों की सुनवाई कब होगी, ये देखने की बात है। हमारी मांग है जल्द से जल्द सरकार हमारी आवाज़ को ऊपर तक सुने और इन सड़कों के गड्ढों से निजात दिलाने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। आप देख सकते हैं ये कारवां कहाँ से कहाँ तक पहुँच चुका है।
एनएसयूआई के छात्रों ने रखी प्रेस वार्ता। जी आपको बता दें, पीसीसी में प्रदेश कांग्रेस कार्यालय के सभागृह में एनएसयूआई के स्टूडेंट्स ने एक प्रेस वार्ता रखी। विषय कुछ इस प्रकार था, उच्च शिक्षा विभाग के मार्गदर्शक करियर योजना के चलते करोड़ों रुपए की हेराफेरी का उन्होंने आरोप लगाया और कहा कि शासकीय पैसे का दुरुपयोग किया जा रहा है। मैं Rashmi Jain, yesdaida news, cameraman Ajay के साथ, भोपाल।